मैं हूं आशुतोष और आप देख रहे हैं satya hindi dot com. Satya Hindi dot com के खास कार्यक्रम आशुतोष की बात में आपका स्वागत है। बातचीत शुरू करने के पहले एक छोटी सी अपील। सत्य हिंदी डॉट कॉम एक कोशिश है ईमानदार, निडर और निर्भीक पत्रकारिता की। हम अपने दर्शकों के शुक्रगुजार हैं जो हमारे कार्यक्रम को लाखों की संख्या में देखते हैं और हमारा मनोबल बढ़ाते हैं। हम उनसे एक और छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि आप हमारे कार्यक्रम को और देखें, बढ़ चढ़ के देखें, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप हमारी थोड़ी सी आर्थिक मदद भी करेंगे तो हमारे लिए बहुत बड़ी मदद होगी। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, सत्य हिंदी के सदस्य बने थोड़ा सा आर्थिक भुगतान करके, और साथ ही साथ सत्य हिंदी का मोबाइल ऐप भी आप डाउनलोड करें। हम आज दरअसल बातचीत करना चाहते हैं एक बहुत ही गंभीर मसले पर। गंभीर मसला है दरअसल राज्यपालों की भूमिका को लेकर। हमारे संविधान में राज्यपाल की भूमिका का बहुत कायदे से और विस्तार से उसका वर्णन किया गया है, लेकिन ऐसा लगता है जैसे राज्यपालों की भूमिका पिछले दिनों बदल गई है। खासतौर पर जो विपक्षी सरकार है, जहां जिन राज्यों में विपक्ष की सरकारें हैं वहां पर तो और भी। ताजा हाल यह है कि तमिलनाडु की सरकार ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी से ये गुजारिश की है, उनको ज्ञापन दिया है कि वो तमिलनाडु के गवर्नर से उनको बचाएं। उनके हिसाब से तमिलनाडु के गवर्नर रवि साहब वो संविधान का पालन नहीं कर रहे हैं, सांप्रदायिक बातें कर रहे हैं और सरकार का जो कामकाज है उसमें दिक्कतें पैदा हो रही हैं, लिहाजा उनको वहां से हटा दिया जाए। ये तो सिर्फ तमिलनाडु की बात है। तमिलनाडु के बगल में केरल है जहां arif mohammad khan साहब गवर्नर है। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि आप वित्त मंत्री को हटा दें, और उन्होंने कहा कि जो मंत्री परिषद है और मंत्री हैं वो गवर्नर के प्लेजर पर नियुक्त होते हैं, लिहाजा वो उनको हटा भी सकते हैं। ये संविधान की ऐसा लगता है उल्टी व्याख्या है। बातचीत को ज्यादा ना बढ़ाते हुए बंगाल का भी जिक्र कर देता हूं, जहां पर jagdeep dhankar साहब जो इस वक्त उपराज उपराष्ट्रपति हैं वो राज्यपाल थे और रोजाना उनकी ममता बनर्जी से नोकझोंक हुआ करती थी और ऐसा लगता था जैसे कि बंगाल के अंदर विपक्ष की भूमिका में राज्यपाल महोदय खुद है। आपको याद होगा महाराष्ट्र के अंदर भगत सिंह कोश्यारी और शिवसेना के बीच का टकराव, राजस्थान के अंदर मुख्यमंत्री और मिश्रा जी के बीच का टकराव। तो ऐसा कोई राज्य नहीं है जहां विपक्ष की सरकार है और गवर्नर और राज्यपालों से उनका टकराव ना हो।
बल्कि यह कहा जा रहा है कि अपनी लक्ष्मण रेखा को लांग रहे हैं। पुडुचेरी और दिल्ली में लेफ्टिनेंट गवर्नर है, लेकिन वहां भी वो सरकार अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं। तो लिहाजा आज हम इसी मसले पर बातचीत करेंगे, लेकिन बातचीत करने के पहले थोड़ा सा परिचय हम अपने दर्शकों को दे दें कि राज्यपाल के अधिकार क्या हैं। अनुच्छेद एक स्पष्ट तौर पर यह कहता है कि मंत्रिमंडल की सलाह पर राज्यपाल काम करेंगे, सिर्फ कुछ मामलों में अपने विवेक का इस्तेमाल करेंगे, सिर्फ कुछ मामलों में। और ये विवेक क्या है, इसके बारे में बाबा साहब अंबेडकर जो संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, जिनको भारत के संविधान का पितामह कहा जाता है, उन्होंने लिखा, उन्होंने कहा है कि संविधान के तहत राज्यपाल अपने विवेक से कोई काम नहीं कर सकते, कोई भी काम नहीं। संविधान के मुताबिक सभी मामलों में वो मंत्रिमंडल की राय मानेंगे। ऋषभ, अगर आप ये ग्राफिक चला पाए तो बहुत अच्छा रहेगा। अंबेडकर ने कहा था, बाबा साहब अंबेडकर ने, संविधान के तहत राज्यपाल अपने विवेक से कोई काम नहीं कर सकते, कोई भी नहीं। संविधान के मुताबिक सभी मामलों में वो मंत्रिमंडल की राय मानेंगे। और फिर राज्यपाल का विवेक, जो विवेक है उसका कैसे इस्तेमाल होगा? उन्होंने कहा राज्यपाल की भूमिका बहुत सीमित और सजावटी है। इसके साथ साथ राज्यपाल के मसले पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है? सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में जब अरुणाचल प्रदेश में सरकार और गवर्नर के बीच में झगड़ा हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दिया था और वहां पर उन्होंने कहा था विवेक का इस्तेमाल बहुत ही सीमित दायरे में हो और उसका इस्तेमाल भी बुद्धिमानी से हो और सावधानी पूर्वक हो। इस मसले पर केंद्र और राज्य की भूमिका के संदर्भ में सरकारिया कमेटी बनी थी और 1988 में सरकारिया कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पे कहा था किसी राज्य में जहां विपक्ष की सरकार हो वहां केंद्र की सरकार की पार्टी का सदस्य राज्यपाल न हो तो बेहतर होगा। और हाल में 2007 में पुंछी आयोग ने कहा राज्यपाल स्वतंत्र हो और बिना राजनीतिक मंशा से फैसला करे। तो ये राज्यपाल, उनकी भूमिका और उस पर बाबा साहब अंबेडकर और दूसरे लोगों की राय उनके विवेक को लेकर क्या है, यह स्पष्ट है। लिहाजा बातचीत शुरू करते हैं। हमारे साथ इस वक्त दो संविधान के जानने वाले हैं, फ़िरदौस मिर्ज़ा साहब हैं जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के वकील हैं। हमारे साथ राकेश सिन्हा जी है, सुप्रीम कोर्ट के वकील है, दिल्ली में मौजूद है इस वक्त। हमारे साथ कपिल मदान साहब जुड़ गए हैं जो वकील है लेकिन कांग्रेस पार्टी के समर्थक हैं। अश्विनी शाही साहब इस वक्त लखनऊ से हमारे साथ जो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता है, और कलकत्ता से हमारे साथ प्रभाकर मणि तिवारी हैं जो वरिष्ठ पत्रकार हैं। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ़िरदौस मिर्ज़ा साहब, सबसे पहले मैं आपसे शुरू करना चाहता हूं। ये जो तमिलनाडु और केरल के अंदर इस वक्त जो राज्यपाल की भूमिका है, जिस तरीके से तमिलनाडु के राज्यपाल के संदर्भ में वहां की सरकार ने राष्ट्रपति महोदया को चिट्ठी लिखा है, उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, आपने शुरू किया डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की बात से। मैं चाहूँगा कि दर्शकों को पहले बताऊँ कि संविधान सभा में जब राज्यपाल के रोल पर चर्चा हो रही थी तो मेंबर्स के बहुत सारे ऑब्जेक्शंस थे कि राज्यपाल ये सिर्फ डेकोरेटिव पोस्ट है, लेकिन वो तकलीफ दे सकते हैं। कई सारे इंस्टेंसेस बताए गए थे। तो इसका सबका रिप्लाई 2 जून उन्नीस सौ उनपचास को डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने संविधान सभा में दिया था। अगर आपकी इजाजत है तो मैं एक पैराग्राफ उसमें से पढ़ना चाहता हूं जो आपके सवाल का जवाब है अपने आप में।
बिल्कुल बिल्कुल।
डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर कहते हैं, चूंकि वाद विवाद समाप्त हो चुका है और चूंकि सभा के बहुत से सदस्य समझ, समझते हैं कि इस अनुच्छेद के पीछे अवश्य कोई बात ऐसी है जो प्रांत में मंत्रियों तथा मंत्रिमंडल की स्थिति को संकट में डाल देगी, इसलिए मैं कुछ व्याख्या करना चाहता हूं। मैं ये चाहूंगा कि सबसे पहले सभा इस बात पर ध्यान दे, संविधान के अंतर्गत राज्यपाल के लिए ऐसा कोई भी प्रकार या नहीं है, यानी फंक्शन, जिसका वो स्वयं निर्वहन कर सकता हो। यद्यपि उसके लिए कोई प्रकार्य नहीं है, पर उसे कुछ कर्तव्य पालन करने होंगे और मैं समझता हूं कि अच्छा होगा कि सभा इस अंतर को ध्यान में रखे। यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि निश्चय है कि यह अनुच्छेद किसी विशिष्ट विषय पर मंत्रिमंडल के विनिश्चय को पलटने की शक्ति राज्यपाल को प्रदान नहीं करता है, बल्कि इसी अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल के लिए अनिवार्य है कि वो मंत्रिमंडल की मंत्रणा को स्वीकार करे। मैं समझता हूं कि इस बात को हमें नहीं भुला देना चाहिए। कहीं भी इस अनुच्छेद में न स्वयं खंड में यह कहा गया कि किसी विशेष परिस्थिति में राज्यपाल मंत्रिमंडल की बात पलट दे। अतः यह आलोचना जो इस अनुच्छेद अनुच्छेद पर की गई है कि अनुच्छेद किसी प्रकार से मंत्रिमंडल के विनिश्चयों में हस्तक्षेप करने या उनको पलटने का अधिकार राज्यपाल को देता है, पूर्णतया विषय से परे है और पूर्णतया भ्रमात्मक है। ये एकदम डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने गवर्नर के रोल को क्लियर कर दिया था कि वो सिर्फ एक ऑर्नामेंटल रोल है, वो खुद से कोई डिसीजन नहीं ले सकते, वो मंत्रिमंडल के किसी भी राय को पलट नहीं सकते। सिर्फ एक प्रोविजन ये बताता है कि वो राष्ट्रपति को ये रिपोर्ट कर सकते हैं कि इस स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल जो प्रोविजंस है उनके हिसाब से काम नहीं चल रहा है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। ना ही ये 2013 का जो आर ए मेहता वाला जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का,
हम्म।
जो appointment of Lokayukta Gujarat state से ही आया था, उसमें भी ये बात दोहराई गई।
कि रोल क्या होगा गवर्नर का, तो गवर्नर का रोल ये सिर्फ और सिर्फ ऑर्नामेंटल है और मैक्स से मैक्स वो एक रिपोर्ट कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये जो बाकी चीजें हम रोज न्यूज़पेपर्स में पढ़ रहे हैं कि गवर्नर साहब ने ये किया, गवर्नर साहब ने वो किया, मुझे लगता है डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने खुद ने जो व्याख्या की थी, जो इंटरप्रिटेशन किया था कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का, उसके खिलाफ जा रही है।
हम्म।
उसकी वजह है सर कि उनका ये रोल ऑर्नामेंटल क्यों है?
जी।
क्योंकि गवर्नर ये कहीं से चुना हुआ नहीं है। गवर्नर की अपॉइंटमेंट के लिए कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं आती, कोई एप्लीकेशन नहीं होता, कोई सिलेक्शन प्रोसेस नहीं है। तो उनकी जवाबदेही ना तो जनता की तरफ है ना मंत्रिमंडल, बल्कि उनकी जवाबदेही सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति जी के तरफ है और सिर्फ उतना ही बताना है। तो जब उनका अपॉइंटमेंट में जिम्मेदारी नहीं है और वो जनता को भी रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, तो गवर्नेंस में उनका कोई रोल नहीं है।
हम्म।
He is just a symbol of state.
He is a symbol of state.
Satya Hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।